कुछ मीडिया चैनल बहुत ही लापरवाही से ये पूछ रहे हैं कि तीन कृषि कानून वापस करके सरकार ने किसानों की प्रमुख मांगें मान ली थीं। बहुत ज़्यादा देखे जाने वाले मीडिया चैनल में स्टूडियो में बैठकर एंकर ये कहता है और क्षेत्र में इस चैनल का रिपोर्टर बतलाता है। किसानों के बकाया मुख्य मांगों को जान लेते हैं। जब तीन कृषि कानून सरकार ने वापस ले लिया था, तभी ये घोषणा की थी कि किसानों की मांगों पर विचार करेंगे। सरकार ने 2020 से चुप्पी रखी और आज बैकफुट पर जाकर बहाने बना रही है। मुख्य मांगों को जानते हैं। किसान आंदोलन की पहली मांग है कि एमएसपी को कानून बनाया जाए। किसान उस रिपोर्ट का जिक्र कर रहे हैं जो नरेंद्र मोदी ने गुजरात का मुख्यमंत्री रहते हुए दिया था। मांग कर रहे हैं कि किसानों पर से मुकदमे हटाए जाएं। स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट के आधार पर कृषि सुधार के कार्यक्रम लागू किए जाएं तथा एमएसपी की दर निर्धारित की जाए। किसानों के सारे कर्ज को माफ किए जाएं। किसान आंदोलन में जो मौतें हुई हैं उन लोगों को मुआवजा दिया जाए। लखीमपुर खीरी में गाड़ी से जिन किसानों को कुचला गया, दोषी मंत्री पुत्र को वो सजा दिलवाया जाए। गृह राज्य मंत्री इस्तीफा दें। खेती किसानी के लिए बिजली के मीटर संबंधी भी मांग है। किसानों को मिलने वाले रहता है के साथ साथ ऐसा प्रावधान किया जाए जिससे राहत सब्सिडी बटाईदार किसानों को भी मिल सके। सरकार ने जिन 24 कृषि जीन्स पर समर्थन मूल्य घोषित कर रखा है, व्यवहार में उन सब पर समर्थन मूल्य देने की व्यवस्था हो। किसान ये सब मांग उस समय से उठा रहे हैं जब सरकार ने तीन कृषि बिल वापस लेने की घोषणा की थी। उसी दिन इन मांगों पर विचार करने की भी घोषणा सरकार ने की थी। सरकार इन मांगों पर विचार करने के लिए दिल्ली मार्च के ठीक पहले आगे आई। सरकार लापरवाह बनी रही थी और अभी इस मौके पर केंद्र सरकार की लापरवाही उजागर हो रही है। आज के प्रोटेस्ट के 45 दिन पहले से किसानों ने सरकार को दिल्ली मार्च की सूचना दे रखी थी। किसानों ने यह स्पष्ट कहा था कि वह रास्ते में कहीं भी मार्ग बाधित नहीं करेंगे, सिर्फ दिल्ली जाएंगे और शांतिपूर्वक अपने कार्यक्रम करेंगे। कृषि मंत्री अर्जुन मुंडा तथा ऊर्जा मंत्री piyush goyal ने चंडीगढ़ में किसानों के साथ वार्ता की। अर्जुन मुंडा स्पष्टीकरण दे रहे थे कि इन मांगों को पूरा करने के लिए उन्हें वक्त की ज़रूरत है। अर्जुन मुंडा की इस लापरवाही का जागरूक जनमानस और किसानों पर बहुत बुरा असर पड़ेगा। मुंडा आज ये कह रहे हैं कि राज्य सरकारों से बात करनी होती है, अन्य प्रक्रियागत बातें हैं। अर्जुन मुंडा द्वारा ठीक इस मौके पर ऐसी सफाई देना सरकार की लापरवाही का ऐलान करने के समान ही है, क्योंकि अलग अलग मौकों पर सन 2020 से लगातार किसान बकाया मांगों पर आंदोलन कर रहे हैं। आगे 16 फरवरी को गांव के किस मुख्य मार्गों पर आकर सड़क रोकेंगे और भारत बंद करवाएंगे। शहर नहीं, गांव के आधार पर भारत बंद का आयोजन होगा।